Hey there, this is Nidhi and I welcome you all to online Kaksha. Discuss करेंगे आज हम थर्टी क्वेश्चन जो थर्टी फर्स्ट जनवरी टू थाउजेंड ट्वेंटी वन को आए थे, पेपर फर्स्ट, उसी को आज हम डिस्कस करेंगे। बने रहिएगा एंड तक क्योंकि solution के साथ मैं आपको आंसर बताने वाली हूँ। तो चलते हैं मैथ्स के फर्स्ट क्वेश्चन पे अपने। तो पहला क्वेश्चन हमारा ये कहता है कि सोलह लीटर धारिता वाली एक बाल्टी पूर्ण रूप से पानी से भरी हुई है। बाल्टी के इस पानी को छोटे-छोटे बर्तनों में भरा जाता है। बाल्टी में भरे समस्त पानी को एक मग द्वारा पचास बार पूर्णतया भरकर छोटे-छोटे बर्तनों में स्थानांतरीकरण किया जाता है, मतलब ट्रांसफ़र किया जाता है। मग की धारिता यानी कैपेसिटी ऑफ मग बताना है। मतलब एक बार मग से जब ट्रांसफ़र करेंगे बर्तन में पानी तो उस मग में कितना पानी आना चाहिए, ये क्वेश्चन में पूछ रहा है। तो सबसे पहले गिवन वैल्यूज़ को देख लेते हैं। तो वॉल्यूम आपका दिया हुआ है सोलह लीटर, ठीक है। तो एक लीटर में हमें पता है हज़ार एम एल होता है, ठीक। तो जो वॉल्यूम आएगा आपका सोलह हज़ार लीटर एम एल आ जाएगा, ठीक। तो मग की धारिता, मतलब मग की धारिता हम फाइंड करने में तो बकेट की धारिता, बकेट की धारिता अपॉन फिफ्टी, तो इसका आंसर हो जाएगा सोलह हज़ार divided by fifty, that is three twenty M L, ठीक। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, third, third will be the right answer. Move करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है what should be subtracted from the sum of this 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 to obtain सत्रह हज़ार आठ सौ तिरसठ, ठीक है। तो सबसे पहले आपको करना है कि इन लोग, इन तीनों को ऐड कर लीजिए, ये सारे नंबर, तीनों नंबर को ऐड करिए, ठीक है। एट ज़ीरो एट एट और एट एट ज़ीरो एट तीनों को ऐड करेंगे तो चौबीस हज़ार नौ सौ चार आएगा, ठीक। तो क्वेश्चन में कह रहा है कि क्या इनमें से सब्ट्रैक्ट करें कि सत्रह हज़ार आठ सौ तिरसठ रिजल्ट आ जाए। तो इसमें इक्वेशन ऐसे बनाएंगे कि twenty four thousand nine zero four minus x equal to सत्रह हज़ार आठ सौ तिरसठ, ठीक है। तो इससे x की वैल्यू हमारी आ जाएगी सात हज़ार इकतालीस, ठीक है। तो second will be the right answer. Move करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कहता है कि the following table shows marks obtained out of hundred by Maria and Shahnaz in five subjects. पांच सब्जेक्ट दिए हुए हैं, उसमें मारिया शहनाज ने कितने नंबर ऑब्टेन किए हैं वो दिया हुआ है। फिर आपसे उसी के बेसिस पे चार स्टेटमेंट्स दिए हुए हैं, तो उसमें से राइट स्टेटमेंट कौन सा है ये आपको बताना है। तो सबसे पहले क्वेश्चन कह रहा है कि मारिया ने शहनाज से केवल दो विषयों में अंक प्राप्त किए, ज़्यादा अंक प्राप्त किए। तो देख लेते हैं, इसमें पहले में तो मारिया ने कम शहनाज से पाया है सेवेंटी फोर, ठीक है। दूसरे में एटी एट, क्लियर आपको दिख नहीं रहा होगा तो मैं एक बार फिर से करती हूँ।
यहाँ पे देखिए सेवन, मारिया सेवेंटी फोर पाई है, तो किसमें किसमें मारिया ज़्यादा पाई है शहनाज से, ये देख लेते हैं। तो मैथ्स में मारिया ज़्यादा स्कोर करी हुई हैं और हिंदी में स्कोर करी हुई हैं ज़्यादा और साइंस में स्कोर करी हुई हैं, ठीक है। तो तीन सब्जेक्ट में मारिया जो हैं वो शहनाज से तीन सब्जेक्ट में ज़्यादा मार्क्स ऑब्टेन की हुई हैं। तो पहला क्वेश्चन कह रहा है, पहला स्टेटमेंट कह रहा है Maria has scored more marks than Shahnaz in only two subjects. देखिए अगर ओनली नहीं लगा होता, दो सब्जेक्ट्स सिर्फ दिए होते तो सही स्टेटमेंट था, लेकिन इसमें ओनली लगा दिया मतलब लिमिट कर दिया उस चीज़ को, तो इसलिए ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। पहला स्टेटमेंट गलत हो गया। दूसरा statement, Shahnaz aggregate marks in maths and science are more than Maria's aggregate marks in these subjects. तो मैथ और साइंस लिख लेते हैं, मारिया और शहनाज, ठीक है। तो अब इस मारिया इसमें मैथ्स में पाती हैं 88 नंबर और शहनाज पाती हैं 78 नंबर, साइंस में मारिया 90 नंबर पाती हैं, ठीक है, और शहनाज 82 नंबर पाती हैं। तो इस इनको जोड़ लीजिए आप, तो 178 आया और इनका 168 आया। तो स्टेटमेंट अब क्या कह रहा है कि जो शहनाज हैं मैथ्स और साइंस को मिला के मारिया से ज़्यादा नंबर लाती हैं, तो ये गलत स्टेटमेंट है क्योंकि इनका 160 है, इनका 170, तो इसलिए ये भी स्टेटमेंट गलत हो गया। थर्ड स्टेटमेंट पे अपने आते हैं, aggregate marks of Maria and Shahnaz are equal. तो ये सही आंसर हो जाएगा क्योंकि एग्रीगेट मार्क्स ऐड कर लीजिए आप सारे मार्क्स, तो मारिया के 390 आ रहे हैं और शहनाज के भी 390 आ रहे हैं, मतलब एग्रीगेट मार्क्स दोनों का सेम है, तो third will be the right answer. अब थर्ड आंसर हो गया है तो चेक करने की ज़रूरत नहीं है, बट मैं फिर भी आपको बता देती हूँ। Maria has scored marks more marks than Shahnaz in all subjects except languages. Languages का मतलब हिंदी और मैथ्स में मारिया ज़्यादा नंबर पाई हैं, तो मैथ्स में, हाँ मैथ्स में तो सॉरी इंग्लिश में कम पाई हैं शहनाज से और हिंदी में भी, हिंदी में ज़्यादा पाई हैं, तो ये भी स्टेटमेंट गलत हो गया क्योंकि एक लैंग्वेज में ये कम पाई हैं और एक लैंग्वेज में ज़्यादा पाई हैं। तो I hope आपको ये क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। तो इसलिए मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कहता है कि a taxi meter shows charges of rupees fifty for first two kilometre. दो किलोमीटर के लिए जो टैक्सी मीटर है वो पचास रुपये चार्ज शो कर रहा है, ठीक है। फिर कहता है कि रुपीज़ सोलह और सोलह रुपये, सोलह रुपीज़ हर एक किलोमीटर का चार्ज लगेगा। और फिर मंजू जो कि एक टैक्सी पे जो बैठने वाली लड़की है वो अपने घर से रेलवे स्टेशन जाती है, तो वहाँ से जो पूरा डिस्टेंस ट्रैवल करती है उसने उस डिस्टेंस, उस जर्नी के टोटल ड्राइवर, टैक्सी ड्राइवर को दो सौ अट्ठावन रुपये दिए उन्होंने। तो इसमें ये पूछ रहा है कि कितना किलोमीटर जो डिस्टेंस है वो घर से लेके रेलवे स्टेशन तक कितना डिस्टेंस मंजू ने ट्रैवल किया, ठीक है। तो दो किलोमीटर तो हम पहले निकाल देते हैं, अब बचा सोलह किलोमीटर। तो इसके एक्चुअली दो मेथड्स हैं, मैं दोनों आपको बता देती हूँ। सबसे पहले तो एक इक्वेशन ऐसे हम लिख सकते हैं, पचास रुपये दो किलोमीटर के, ठीक है, और सोलह रुपये हर एक, एक किलोमीटर के चार्जेस लगते हैं। तो हमें पता नहीं है कितने किलोमीटर, तो उसको हम एक्स मान लेते हैं। तो sixteen into x equal to total जो चार्ज हुआ वो टू फिफ्टी एट इन्होंने दिया, ठीक है, टू फिफ्टी एट इन्होंने दिया। तो एक्स की वैल्यू यहाँ से सॉल्व करने के बाद थर्टीन किलोमीटर आ जाएगी, ठीक है, थर्टीन किलोमीटर तो एक्स की वैल्यू आई, लेकिन अभी दो किलोमीटर का तो पचास रुपये और भी था ना, तो इसलिए जो इसका राइट आंसर हो जाएगा two plus thirteen that is fifteen kilometre will be the answer. अब दूसरा मेथड ये है, दूसरा मेथड आप सीधे पहले फिफ्टी रुपीज़ एक्सक्लूड कर लीजिए, क्योंकि फिफ्टी रुपीज़ दो किलोमीटर का लग रहा है, ठीक है। अब सिक्सटीन एक्स इक्वल टू सोलह, अब एक्स हमें कुछ पता नहीं है कि कितना किलोमीटर चला, लेकिन ये पता है कि एक किलोमीटर का सोलह रुपये लगता है और टोटल टू फिफ्टी एट रुपीज़ दिया गया है। तो टू फिफ्टी एट में से अगर फिफ्टी रुपीज़ हटा देंगे तो टू ज़ीरो एट रुपीज़ आएगा, ये इसके बराबर हो जाएगा। तो इसमें से एक्स की जो वैल्यू आएगी आपकी थर्टीन यहाँ से आ जाएगी, मतलब थर्टीन किलोमीटर जो सब्सिक्वेंट डिस्टेंस ट्रैवल किया उन्होंने वो तेरह किलोमीटर ट्रैवल किया और दो किलोमीटर पहले से था, तो टोटल जो डिस्टेंस हो जाएगा वो फिफ्टीन किलोमीटर हो जाएगा। जो मेथड आपको पसंद आए आप उससे कर लीजिए। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कह रहा है, following are some questions posed by teacher in the mathematics classroom. पहला है कि what is the area of the rectangle whose one side is five centimetre and perimeter is thirty centimetre, ठीक है। दूसरा स्टेटमेंट है find a set of numbers whose median is four, और थर्ड है list all the prime numbers between zero to eight. D है tell me anything mathematical information you know about rectangles. तो इसमें पूछ रहा है कि ओपन एंडेड और क्लोज्ड एंडेड क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। तो इसमें बोल रहा है कि A B C closed ended है, डी ओपन एंडेड है, पहला ऑप्शन ये कह रहा है हमारा। दूसरा कह रहा है कि ए क्लोज्ड एंडेड है, B C D open ended है।
तो सबसे पहले आपको ये जानना है कि क्लोज्ड एंडेड और ओपन एंडेड क्वेश्चंस होते क्या हैं। क्लोज्ड एंडेड क्वेश्चंस हम उनको कहते हैं जो कि लिमिटेड ऑप्शंस के थ्रू दिए जाते हैं, मतलब कि उसका जो आ, उसको ईजिली हम एनालाइज करके क्वांटिटेटिव डाटा के थ्रू हम उसका आंसर दे सकते हैं और हम उसका आंसर येस और नो में भी दे सकते हैं। बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन और स्टेटमेंट्स में आंसर नहीं दिए जाते हैं। जैसे पहला जो है उसमें कह रहा है कि एरिया ऑफ रेक्टेंगल। अब इसमें एरिया ऑफ रेक्टेंगल में आपको वैल्यू दी हुई है, लेंथ और वन साइड दिया हुआ है, पेरीमीटर दिया हुआ है, तो हम इससे एरिया कैलकुलेट कर सकते हैं। ठीक है, पेरीमीटर दिया हुआ है, वन साइड दिया हुआ है, तो लेंथ उससे आ जाएगा और उसके बाद लेंथ से लेंथ ब्रेथ आ जाएगा, तो उससे हमारा एरिया आ जाएगा। ठीक, तो पहला हम इस तरह से निकाल सकते हैं। Find set of numbers whose median is four. अब हमें ऐसे सेट नंबर्स निकालने हैं जिनका मीडियन फोर हो, तो इसमें क्या हो जाएगा, ये ओपन एंडेड क्वेश्चन है, मतलब ये इसमें बहुत सारे वेरिएशंस आ सकते हैं, बहुत सारे आंसर्स आ सकते हैं। ठीक है, तो उसको हम ओपन एंडेड कहते हैं। ओपन एंडेड का मतलब होता है कि ये येस और नो में नहीं रिस्पॉन्स किए जाते हैं, ये फ्रेज्ड होते हैं स्टेटमेंट में जो कि रिक्वायर करते हैं लॉन्गर रिस्पॉन्स को। ठीक है, वो हमारे ओपन एंडेड क्वेश्चंस होते हैं। क्लोज्ड एंडेड होते हैं जो शॉर्ट में ब्रीफ में दिए जाएं और जिसके मतलब क्वांटिटेटिव वैल्यू से हम कैलकुलेट करके कुछ लाइंस में उसका आंसर दे सकें, कुछ शॉर्ट उसमें मतलब वन वर्ड में दे सकें, तो ये होता है। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा, इसका जो सही आंसर हो जाएगा ए और सी। देखिए ए में भी हम वैल्यू निकाल के शॉर्ट में हम दे सकते हैं उसका आंसर, और सी में, सी में all prime numbers between zero to eight, तो ये भी हम शॉर्ट में दे सकते हैं। और बी और डी जो है आपका ये ओपन एंडेड क्वेश्चन है। ठीक है, आई होप आपको ओपन एंडेड और क्लोज्ड एंडेड में डिफरेंस पता। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है which of the following is a desirable teaching learning practice in the context of mathematics. तो इसमें पहला ऑप्शन है intuitive understanding of concepts should be encouraged, या open book test should be avoided, students should be told और told to follow the prescribed steps of solving problems, या फिर open ended question should be avoided to prevent confusion. तो इसका सही आंसर हो जाएगा first, first will be the right answer. Move करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कहता है Rohit realizes that square is both rhombus and rectangle, यानी रोहित को, रोहित ने अनुभव किया कि वर्ग एक समचतुर्भुज और एक आयत दोनों ही है। तो he is at what stage of Van Hiele's visual thinking, वो कौन से लेवल पे, कौन से स्टेज पे है according to Van Hiele's visual thinking के। तो इसका सही आंसर हो जाएगा लेवल टू रिलेशनशिप। ठीक है, इसका सही आंसर हो जाएगा थर्टी सेवेंथ का सेकेंड। मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
Which of the following is least likely to impact teaching learning in mathematics? Using result of assessment to modify teaching. दूसरा है knowing ways in which assessment affected the confidence of learner. तीसरा है providing complete solution to students wrong answer या इन्हांस्ड क्वालिटी ऑफ फीडबैक। तो इसमें क्या कह रहा है कि least impact teaching learning, mathematics के टीचिंग लर्निंग पे लीस्ट इम्पैक्ट कौन सा मेथड या कौन सा स्टेटमेंट डालेगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा complete solution to students wrong answer. हम जब भी मैथमेटिक्स पढ़ाते हैं तो सबसे पहले आ, बच्चे को मौका देना चाहिए कि वो खोज करे, ब्रेन स्टॉर्मिंग करे, जिससे कि आ, उसे क्या होगा, उसकी एनालिटिकल पावर इम्प्रूव होगी, वो थिंक करेगा, उसका ऑब्जर्वेशन पावर इंक्रीज होगा। प्लस जब वो सोल्यूशन के लिए थोड़ा स्ट्रगल करेगा तो उसके संज्ञान का भी विकास होगा। ठीक है, मूव करते हैं अपने, आ, इसका सही आंसर हो जाएगा third, third will be the right answer. Move करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which of the following statements regarding mathematics teaching learning is incorrect? ठीक है, यानी गणित के शिक्षण अधिगम के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन, पहला स्टेटमेंट है culture and context has no role in constructing mathematical knowledge, या फिर mathematical knowledge can be created in primary class students through observation of pattern and generalisation, या फिर argumentation and negotiation play an important role in creating mathematical knowledge. तो तो इसका सही आंसर हो जाएगा argumentation and negotiation play an important role in creating mathematical knowledge. ये नेगेटिव सेंटेंस है, मतलब कि गणितीय ज्ञान के सर्जन में तर्क और वार्ता की एक महत्वपूर्ण भूमिका है, ये बिल्कुल गलत है। तर्क और वार्ता की महत्वपूर्ण भूमिका गणितीय ज्ञान के सर्जन में नहीं होती है। मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Sum of any two whole number is a whole number. This property of whole number is referred as. ठीक है, किन्हीं दो पूर्ण संख्याओं का योग एक पूर्ण संख्या होता है, तो पूर्ण संख्याओं के इस गुण को इस प्रकार के उल्लेखित, किस प्रकार से उल्लेखित किया जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा क्लोजर प्रॉपर्टी, यानी संवरक गुण। ठीक है, मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which of the following is the most important aspect of teaching of mathematics at primary level? तो यानी प्राथमिक स्तर पर गणित पढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा पहलू अत्यंत महत्वपूर्ण है? Developing rigour in calculations, preparing for higher education and employment, promoting and preparing for technology, या फिर making mathematics the part of children's life experience. तो बिल्कुल सही बात है, गणित को बच्चों के जीवन के अनुभवों का भाग बनाना चाहिए, ये प्राइमरी लेवल पे सबसे इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट है मैथमेटिक्स को पढ़ाने का। ठीक है, मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कहता है कि which of the following statement is or true regarding teaching numbers at primary level. तो पहला स्टेटमेंट कहता है intuitive understanding of numbers should be encouraged, या फिर writing numbers should be taught in sequence, या फिर writing of numbers as numerals should be precede counting, या फिर order irrelevance of numbers should be encouraged, यानी संख्याओं की अंतर्दर्शी समझ को प्रोत्साहित किया जाना चाहिए, या फिर संख्याओं को लिखना अनुक्रम में पढ़ाना चाहिए, या फिर गण-, गणना से पहले संख्याओं को संख्यांक रूप में लिखना सिखाना चाहिए, या फिर संख्याओं में अनुक्रम असंगति को प्रोत्साहित करना चाहिए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा A and D. A and D will be the right answer. Move करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which of the following is suitable for teaching children the concept of fraction? तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो abacus. Abacus will be the right answer. Move करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कहता है which of the following statement is not correct with regard to the nature of mathematics. Mathematical concepts are hierarchical in nature, primary level mathematics is concrete and does not require abstraction, या फिर mathematics uses special vocabulary to communicate ideas precisely, या फिर argumentation skill is important in construction of mathematical knowledge. तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा C, C will be the right answer. ठीक है, ये बिल्कुल भी नहीं सही है कि मैथमेटिक्स को, अ, यूज़ करने के लिए एक स्पेशल वोकैब की ज़रूरत होती है। आइडियाज़ को हम देखते हैं डेली लाइफ में भी लोग मैथमेटिक्स को यूज़ करते हैं, हर जगह मैथमेटिक्स यूज़ होता है। Mathematics is a very practical language. ठीक है, मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which of the following activities is most likely to develop spatial reasoning among students? तो यानी निम्नलिखित क्रियाकलापों में से किससे विद्यार्थियों में त्रिविम विवेचन विकसित होने की सर्वाधिक संभावना है? सुडोकू पहेली को हल करना, चौपड़ आकृतियों को पहचानना, या फिर आंकड़ों को निरूपित करने के लिए दंड आलेख खींचना, या फिर एक संख्या चार्ट में नमूने को पहचानना। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा आइडेंटिफाइंग टेसलेटिंग फिगर्स। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो सेकंड हो जाएगा। Second will be the right answer. Move करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमें चूज करना है। तो पहला हमारा स्टेटमेंट कहता है if two figures have same perimeter their areas are equal, यानी यदि दो आकृतियों का परिमाप समान है तो उनका क्षेत्रफल समान होगा। तो मैं आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू समझाती हूँ। एक ले लीजिए आप, एक, एक रेक्टेंगल ले लीजिए और आप एक स्क्वायर ले लीजिए। ठीक है, तो स्क्वायर में अगर पाँच इसकी साइड है, पाँच इसकी साइड, मतलब इस, इसमें सारे साइड्स इक्वल होते हैं, और इसका अगर छः और चार है तो इसका देख लीजिए पेरीमीटर जो होता है वो two into L plus B होता है। ठीक है, तो two into six plus four, इससे भी ट्वेंटी आ रहा है। ठीक है, इससे ट्वेंटी आ रहा है।
और इससे भी ट्वेंटी आ रहा है, four into five, four into A इसका पेरीमीटर होता है, तो ये ट्वेंटी आ गया। इसका मतलब क्या है कि परिमाप तो सेम है, बट एरिया देख लेते हैं। तो रेक्टेंगल का जो एरिया होता है वो एल इंटू बी होता है, ठीक है। एरिया जो होता है रेक्टेंगल का वो एल इंटू बी होता है, और जो वर्ग का एरिया होता है वो ए स्क्वायर होता है। तो ए स्क्वायर में मतलब कि पाँच का स्क्वायर यहाँ पे पच्चीस आ गया, इसका एरिया पच्चीस आ गया और इसका छब्बीस आ, इसका आ, देख लेते हैं तो सिक्स इंटू फोर यहाँ पे चौबीस आ गया। तो क्या एरिया दोनों का सेम है? तो ये गलत स्टेटमेंट हो गया, पहला गलत स्टेटमेंट हो गया। फिर कहता है कि जो यूनिट है, जो यूनिट है पेरीमीटर और एरिया की सेम है, तो ये भी गलत है। पेरीमीटर का मीटर या फिर सेंटीमीटर ये यूनिट होता है, और एरिया का मीटर स्क्वायर, सेंटीमीटर स्क्वायर या जो भी यूनिट होती है उसका स्क्वायर होता है, क्योंकि दो डायमेंशंस मल्टीप्लाई होते हैं और इसमें दो डायमेंशंस ऐड होते हैं। जब भी दो डायमेंशंस ऐड होंगे तो उस, उसका रिजल्टेंट डायमेंशन ही आएगा, और जब भी दो चीज़ें, दो डायमेंशंस मल्टीप्लाई होंगे तो वो डबल हो जाएंगे, स्क्वायर हो जाएगा। ये कॉमन चीज़ें हैं, ये आपको पता होंगी, ठीक है। फिर थर्ड स्टेटमेंट कहता है shape of the figure determines the perimeter. बिल्कुल सही बात है, जो शेप होता है वही पेरीमीटर को डिटरमाइन करता है। जैसे सर्कल है हमारा और एक हमारा स्क्वायर ले लीजिए, तो स्क्वायर में, स्क्वायर में जो पेरीमीटर हमारा होता है वो होता है फोर ए, और जो सर्कल है उसमें टू पाई आर होता है। तो देख लीजिए अलग-अलग शेप्स के अलग-अलग पेरीमीटर के फॉर्मूले हैं, ठीक है। मूव करते हैं और फोर्थ कहता है if two figures have same area their perimeters are equal, तो ये भी गलत स्टेटमेंट है। तो सही स्टेटमेंट इसमें क्या हो जाएगा, right answer will be third. तो थर्ड हमारा जो होगा वो सही आंसर हो जाएगा। मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कहता है कि in which of the following statement number three is used in ordinal sense, यानी निम्नलिखित कथनों में से किसमें संख्या तीन का प्रयोग क्रम सूचक भाव में हुआ है। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो फोर्थ हो जाएगा। Fourth will be the right answer. Move करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कहता है identify the correct statement with regard to introducing the concept of triangles at primary level. तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो थर्ड हो जाएगा कि children should be expose to triangles of all types and also other figures. पहले और सारे ऑप्शंस भी देख लेते हैं। Children should only be expose to equilateral triangles to avoid confusion, गलत बात है, एक ही ट्रायंगल को हम इंट्रोड्यूस नहीं करेंगे। दूसरा है children should be expose to triangles of all types but exposure to the other figures should be avoided, ये भी गलत है। फिर definition of triangle should be provided first, बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि पहले हम चीज़ों को इंट्रोड्यूस करेंगे, बेसिक लेवल उसका बताएंगे कि लाइन क्या होता है, फिर तीन लाइन सेगमेंट से बन के ट्रायंगल बनता है, फिर हम एक एक पार्ट को लेके पार्ट टू होल जाएंगे, मतलब एक एक पार्ट को समझा के फिर बच्चे पे ट्रायंगल का पूरा फिगर दर्शाएंगे। ठीक है, मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कहता है कि identify the correct statement with respect to the mathematics curriculum. पहला है the concept of fraction should be introduced only at primary level. फिर दूसरा है the concept of negative, negative number should be introduced at primary level for better understanding, या फिर concept of area measurement should be introduced only at upper primary level, या फिर the foundation of algebraic thinking can be laid at primary level. यानी भिन्नों की संकल्पना का परिचय केवल उच्च प्राथमिक स्तर पर देना चाहिए, या फिर, अ, समझ को बेहतर करने के लिए ऋणात्मक संख्याओं को संकल्पनाओं का परिचय प्राथमिक स्तर पर देना चाहिए, या फिर, अ, क्षेत्रफल मापन की संकल्पना का परिचय केवल उच्च प्राथमिक स्तर पर देना चाहिए, या फिर बीजगणितीय विचारों की नींव प्राथमिक स्तर पर डाली जा सकती है। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो सेकंड हो जाएगा। Second will be the right answer. Move करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कहता है कि the sum of five consecutive number is twenty, यानी पांच क्रमागत संख्याओं का योग बीस है, तो what is the sum of first three consecutive number, प्रथम तीन क्रमागत संख्याओं का योग क्या होगा। तो ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है, आप ऑप्शंस के थ्रू जा सकते हैं या फिर सीधे ले लीजिए। पहले वन से स्टार्ट कर लीजिए, तो one plus two plus three plus four plus five, पांच संख्याएं हमने लिख ली। अब ऐड करिए इनको, तो कितना आ रहा है, इसका योग जो होगा ये पंद्रह आएगा, तो मतलब कि एक से हम नहीं स्टार्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो हम इसको हटा देते हैं। फिर हम दो से स्टार्ट करते हैं अपना, two plus three plus four plus five plus six, मतलब हमें, अ, पांच नंबर लिखना है कंसेक्यूटिव। कंसेक्यूटिव का मतलब होता है क्रमागत कि उसके जस्ट बगल वाली संख्या को लिखना है, ये नहीं कि आपने two point five, two point three लिख दिया, डेसिमल्स पे नहीं, प्राकृतिक संख्या लिखनी है। ठीक है, तो इसको फिर ऐड करिए, पाँच पाँच चार नौ और नौ पाँच चौदह, चौदह छः सोलह। ठीक है, तो अब एडिशन देख लीजिए कि उन पांचों संख्याओं का जो सम आता है वो बीस आना चाहिए, तो यहाँ पे बीस आ रहा है। तो इसमें क्वेश्चन क्या कह रहा है, फर्स्ट थ्री कॉन्सेक्यूटिव नंबर्स का सम बताना है आपको, तो बस इन तीनों को जोड़ लीजिए, two plus three plus four, तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा नाइन हो जाएगा। तो nine will be the right answer, first will be the right answer. ठीक है, मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है in a division sum the divisor is five times the quotient and twice the remainder, if the remainder is five what is the number. यानी एक विभाजक के प्रश्न में, एक विभाजक के प्रश्न में भागफल का पाँच गुना है और शेषफल का दुगना है, यदि शेषफल पाँच है तो संख्या क्या होगी। ठीक है, तो सबसे पहले आपको कुछ बेसिक चीज़ें जाननी होंगी। तो बेसिक चीज़ों में क्या है कि ये जब हम किसी नंबर को डिवाइड करते हैं, जैसे हमने दो को दस से डिवाइड किया, ठीक है, ग्यारह, ग्यारह कर लेते हैं, तो जो यहाँ पे संख्या आती है, ठीक है, जो यहाँ पे जो संख्या आती है उसको भागफल कहते हैं। ठीक है, भागफल कहते हैं। ठीक, और जब यहाँ पे लास्ट में जो नंबर बचता है उसको शेषफल कहते हैं। ठीक है, शेषफल यानी रिमाइंडर।
जो आपका डिवाइज़र है वो ट्वाइस द रिमाइंडर है, ठीक है। डिवाइज़र जो है वो ट्वाइस द रिमाइंडर है, रिमाइंडर आपका पाँच दिया हुआ है तो टू इंटू फाइव हो जाएगा आपका डिवाइज़र, यानी डिवाइज़र कहीं ना कहीं डिवाइज़र की वैल्यू टेन है, ठीक है। अब divisor is five times the quotient, मतलब अगर डिवाइज़र टेन है और ये कह रहा है five into x, five times किसके है, क्वोशेंट के है, क्वोशेंट हमको पता नहीं है तो यहाँ से एक्स की वैल्यू आ जाएगी टेन बाई फाइव, यानी एक्स की वैल्यू टू आ गई आपकी। अब सीधे फॉर्मूला होता है, फॉर्मूला क्या होता है आपका, यानी नंबर हम हमसे ये पूछा है तो नंबर का जो फॉर्मूला होता है वो भाजक, भाजक इंटू भागफल, ठीक है, भागफल प्लस शेषफल, ठीक है। It means divisor into quotient plus remainder equal to dividend. Dividend का मतलब इसमें नंबर ही पूछ रहा है, तो हमें वैल्यूज़ पता है। आपकी जो डिवाइज़र की वैल्यू है, डिवाइज़र की वैल्यू है वो टेन है और क्वोशेंट की वैल्यू जो है वो टू है और रिमाइंडर की फाइव है। तो divisor into quotient plus remainder equal to dividend, तो टेन इंटू टू प्लस फाइव, तो twenty five will be the right answer, ठीक है। इसमें सेकेंड जो होगा वो सही आंसर हो जाएगा। मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कहता है कि amongst the following fraction the largest and the second largest fraction respectively are. इसमें कह रहा है निम्नलिखित भिन्नों में से सबसे बड़ी और दूसरी सबसे बड़ी भिन्न क्रमशः कौन सी संख्या होगी। तो इसके दो मेथड्स हैं। पहला मेथड मैं आपको सिंपल वाला बताती हूँ कि जस्ट आप डिवाइड करके इनकी वैल्यूज़ निकाल लीजिए। तो इनकी जो वैल्यूज़ होगी वो point eight three, point seven five, point five, point six six और पॉइंट सिक्स ज़ीरो। अब आपको दो नंबर बताने हैं, सबसे बड़ा और सेकंड बड़ा, ठीक है। तो सबसे बड़ा पॉइंट एट थ्री यानी फाइव बाई सिक्स हो जाएगा और दूसरा सबसे बड़ा नंबर पॉइंट सेवन फाइव यानी थ्री बाई फोर। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो फोर्थ हो जाएगा, right answer will be D. अब सेकंड मेथड पे आते हैं। सेकंड मेथड पे सबसे सिंपल सा मेथड है, उसमें क्या है देख लीजिए, अगर डिफरेंस जो होता है, डिफरेंस देखिए वन वन का है, ठीक है, इसमें टू का है, तो कुछ भी नहीं करना है। सब जो न्यूमरेटर होता है, अंश जो होता है हमारा, अगर सब में जिसका अंश सबसे बड़ा होगा, मतलब न्यूमरेटर जिसका सबसे बड़ा होगा वही सबसे बड़ा नंबर उन सब में हो जाएगा। तो सब में देख लीजिए सबसे बड़ा नंबर न्यूमरेटर में फाइव है, तो इसका सही जो सबसे बड़ा नंबर हो जाएगा वो फाइव बाई सिक्स हो जाएगा। अब देख लीजिए आपको दो में कन्फ्यूजन हो रही है, सेकंड नंबर हमें वो करना है, तो दोनों में थ्री थ्री तो दोनों के अंश में है, बट अब न्यूमरेटर डिनोमिनेटर पे आते हैं, हर पे आते हैं, तो हर में जिसका हर छोटा होगा, दोनों के कंपैरिजन में जिसका हर छोटा होगा वो बड़ा नंबर कहलाएगा। मैं फिर से बताती हूँ, सबसे पहले आपको सबसे बड़ा वाला नंबर चेक करना है, तो सबसे बड़े वाले नंबर में जो अंश होता है, अगर अंश सबसे बड़ा उन सारे नंबर्स में है तो वो सबसे बड़ा अंक हो जाएगा, उसमें सबसे बड़ा फ्रैक्शन हो जाएगा। इसके बाद फिर हम सेकंड इसमें देख रहे हैं तो सेकंड में दोनों में तीन तीन है, दोनों के अंश में तीन तीन है, इसमें आपको कन्फ्यूजन हो रही हो तो फिर आप हर पे जाइए। हर में देखिए एक में चार है, एक में पाँच है, तो जो बड़ा, जिसका हर बड़ा होगा वो अंक छोटा होगा, वो फ्रैक्शन छोटा होगा, ठीक है। तो इसका सही आंसर जो सेकंड ग्रेटेस्ट नंबर हो जाएगा वो थ्री बाई फोर हो जाएगा। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है a wire in the form of square encloses an area of 144 centimetre square, how much area is enclosed if the same wire is bent in the form of rectangle of length 16 centimetre. यानी एक वर्ग के रूप में तार 144 सेंटीमीटर का क्षेत्रफल घेरती है, यदि इसी तार को एक आयत के रूप में मोड़ा जाए जिसकी लंबाई 16 सेंटीमीटर है तो कितना क्षेत्रफल घेरा जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले आप एरिया से साइड निकाल सकते हो, एरिया से साइड निकाल सकते हो। एरिया हमारा दिया हुआ है 144 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। तो एरिया जो होता है वो ए स्क्वायर होता है वर्ग का, ठीक है, साइड का स्क्वायर होता है, तो 144, तो ए यहाँ से क्या आ जाएगा, 12 सेंटीमीटर आ जाएगा, क्योंकि 144 जो होता है वो 12 सेंटीमीटर का स्क्वायर होता है, ठीक। अब एरिया आ गया, तो पेरीमीटर, जब भी हम पेरीमीटर की बात करते हैं तो पेरीमीटर हमेशा वो किसी भी शेप में ढाला जाए उसका पेरीमीटर सेम रहता है। तो अगर एक स्क्वायर से कोई रेक्टेंगल के फॉर्म में बेंड कर दिया गया है तो उसका एरिया, उसका स्क्वायर वो पेरीमीटर सेम रहेगा, तो दोनों के पेरीमीटर को हम इक्वल कर लेते हैं। स्क्वायर का पेरीमीटर जो होता है वो पेरीमीटर रेक्टेंगल के पेरीमीटर के बराबर होगा, तो स्क्वायर का जो पेरीमीटर होगा वो फोर ए और रेक्टेंगल के पेरीमीटर का जो फॉर्मूला होता है two into L plus B होता है, ठीक है। तो यहाँ से हमको ये चीज़ पता है, ए की वैल्यू आ गई है और लेंथ यहाँ पे आपको दिया हुआ है two into L plus B, ठीक है। तो हमें यहाँ से बी की जो वैल्यू मिलेगी वो आ जाएगी हमारी एट, ठीक है। यहाँ से सॉल्व करने के बाद, इस इक्वेशन को सॉल्व करने के बाद आपकी जो वैल्यू बी की आएगी वो एट सेंटीमीटर आ जाएगी। तो बस आपको कुछ नहीं करना है, सोलह आपका पहले से दिया हुआ है, लेंथ की वैल्यू सोलह दी हुई है और विड्थ हमने निकाल ली है आठ, तो बस आपको एरिया निकालना है, तो area equal to L into B, तो area equal to sixteen into eight. इसका सही आंसर जो हो जाएगा one twenty eight, so second will be the right answer. Move करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कहता है कि in school assembly students of class are standing in a line, Ruhi is nineteenth from both side. मतलब कोई एक रूही नाम की बच्ची है, स्टूडेंट है, वो दोनों साइड से, लेफ्ट और राइट से नाइनटीन्थ नंबर पे है, ठीक है, यहाँ से भी नाइनटीन नंबर पे, यहाँ से। तो इसका सिंपल सा फॉर्मूला होता है टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स निकालने का, left plus right minus one. तो दोनों साइड से सेम है, तो nineteen plus nineteen minus one that is thirty seven, ठीक है, thirty seven will be the right answer, A will be the right answer. Move करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
Asmita reaches school for meeting 15 minutes before 8:30 AM, ठीक है। अस्मिता विद्यालय की गोष्ठी में आठ बज के तीस मिनट पे पंद्रह मिनट पहले पहुंची। वह अपने सहकर्मी से आधा घंटा पहले पहुंची जो कि गोष्ठी के लिए 40 मिनट की देरी से पहुंचा। तो गोष्ठी का निर्धारित यानी आ, मीटिंग का जो निर्धारित टाइम था वो आपको बताना है। तो इसमें सिंपल सा वो है कि एट फिफ्टीन, एट थर्टी से पंद्रह मिनट पहले पहुंची, कहीं ना कहीं एट फिफ्टीन पे पहुंची होगी। एट फिफ्टीन ए एम पे कौन, अस्मिता पहुंची होगी। फिर क्या कहता है, she reached half an hour earlier than her colleague, मतलब इसमें थर्टी मिनट और ऐड कर देंगे तो एट फोर्टी फाइव आ गया, ठीक है। तो ये फाइनल अस्मिता का टाइम हो गया। अब कह रहा है कि जो कलीग है, उनका कलीग जो है वो फोर्टी मिनट लेट होता है मीटिंग के लिए, तो फोर्टी मिनट अगर लेट होता है मीटिंग के लिए तो इसका eight forty five minus forty minute कर दीजिए, तो मीटिंग का जो निर्धारित टाइम होगा वो आठ बज के पाँच मिनट एम पे होगा, ठीक है। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा थर्ड हो जाएगा, third will be the right answer. Move करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कहता है कि in how many ways 48 small squares of 1 centimeter into 1 centimeter can be arranged so that resulting area is 48 centimeter square. तो इसमें सिंपल सा कुछ भी नहीं करना है, आपको फैक्टर्स उसके निकाल लेने हैं, उस मतलब उसमें से उसका फैक्टर मल्टीप्लाई करके कितने फैक्टर्स उसके ऐसे मल्टीप्लाई होंगे जिसका रिजल्टेंट जो होगा वो 48 सेंटीमीटर स्क्वायर आ जाएगा। तो 48 इंटू वन, forty eight, twenty four into two, फिर सोलह इंटू तीन, फैक्टर से एक्चुअली उससे मल्टीप्लाई करना है, तो ऐसे हमारे पाँच जो है फैक्टर्स बन जाएंगे। यहाँ पे भी लिखा हुआ है, ठीक है, तो पांच ऐसे हमारे फैक्टर्स बन जाएंगे। तो second will be the right answer. Move करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। फिफ्टी सेवेंथ नंबर का हमारा क्वेश्चन कहता है कि the rate of various stationery items are given below. ये सारे स्टेशनरी आइटम्स के रेट हैं। इसके बाद पूछा है कि वो फाइनली कितना पैसा देगा। तो सबसे पहले आपको ये ध्यान से पढ़ना है, ठीक है, ये ध्यान से सारे वैल्यूज़ पढ़ने हैं। इसके बाद फिर मेनली लास्ट में आ जाइए। तो लास्ट में आपको कुछ नहीं करना है, सारे जैसे एक पैकेट क्रेयॉन ले लिया प्लस दो पैकेट पेंसिल ले लिया, इसमें लिखा हुआ है दो पैकेट पेंसिल ले लिया, वन पैकेट स्केच पेन ले लिया, सीजर ले लिया, five sheet of glazed paper ले लिया, one pack of decorative stickers ले लिया। तो इसका सही आंसर ये आप कर लीजिएगा, ये बहुत ईजी क्वेश्चन है। तो इसका सही जो आंसर हो जाएगा वो, वो सेकेंड हो जाएगा, ठीक है, ten point hundred point five. मैं आपको सॉल्व करके भी दिखा देती हूँ, यहाँ पे जगह नहीं है इसलिए मैं अवॉइड कर रही थी, ठीक है। एक पैकेट क्रेयॉन, दो पैकेट पेंसिल, दो स्केच पेन, ठीक है, एक सिज़र, पांच ग्लेज्ड पेपर और एक डेकोरेटिव स्टिकर्स, ठीक है। तो यहाँ से one into fifteen point five plus two into fourteen plus one into twenty two point five plus one into seventeen plus five into two point five. तो ये सब मल्टीप्लाई करके कैलकुलेट करेंगे तो इसका सही आंसर हो जाएगा हंड्रेड पॉइंट फाइव जीरो। इसका सही आंसर जो हो जाएगा second will be the right answer. Move करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें कहता है, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है बेसिकली, अगर आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखे होंगे मेरे तो आपको ये आप कर ले जाएंगे question. A number is larger than half of hundred, ठीक है, it is more than six tens and less than eight tens, the sum of its digit is nine, the tens digit is double of the ones digit, what is the number. आपको कुछ भी नहीं करना है, लास्ट लाइन पढ़नी है, इसके बाद ऑप्शंस देखना है, क्वेश्चन खत्म, ठीक है। क्या कह रहा है कि टेंस डिजिट, जो टेंस डिजिट है वो डबल है, टेंस डिजिट जो है वो डबल है, ठीक है। अगर ये एक्स है तो ये टू एक्स हो जाएगा, डबल है वंस डिजिट के, ये वंस हो गया और ये टेंस हो गया, ठीक है। तो ऑप्शन में देख लीजिए, सबका सम तो आ रहा है नाइन, ठीक है, तो पहले स्टेटमेंट से तो कुछ नहीं होगा, मतलब इस वाले स्टेटमेंट से तो कुछ नहीं होगा, sum of its digit is nine, तो ये हमने चेक कर लिया। बट जो हमारा लास्ट स्टेटमेंट है ना वो बहुत काम का है, ठीक है। कैसे काम का है आप देख लीजिए, सारे चेक कर लीजिए। क्या जो वंस यहाँ पे जो टू है ये वंस प्लेस पे है, ये सेवन टेंस प्लेस पे है, तो क्या ये टू का डबल है सात? गलत, ये भी ऑप्शन कट गया। ये एट टाइम्स है तो ये भी कट गया, ये भी नहीं है डबल, तो क्या यही आंसर बचता है, first will be the right answer. Move करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। In a five digit number the digit at the hundreds place is three fourth of the digit at tens thousands place. इतना लंबा क्वेश्चन है, आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको लास्ट लाइन पढ़नी है, ठीक है। लास्ट लाइन कैसे क्या पढ़नी है, लास्ट लाइन से बहुत आपको बहुत बड़ा हिंट मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा, if the digit at unit place, चार नंबर की हमें संख्या ज्ञात करनी है, ठीक है, सॉरी पाँच नंबर की संख्या हमको ज्ञात करनी है। इसमें कह रहा है the digit at units place, ये यूनिट है, ये टेंस है, ये हंड्रेड्स है, ये थाउजेंड है, ये टेन थाउजेंड है, ठीक है, ये आपको पता होगा। अब, अब क्या करेंगे, the if the digit at units place is largest single digit odd number. अब आप बताइए, यानी यदि इकाई स्थान का अंक सबसे बड़ी एक अंक वाली विषम संख्या, एक अंक वाली सबसे बड़ी विषम संख्या कौन सी होती है, नाइन, ठीक है। अब ऑप्शंस में आप देख लीजिए, ऑप्शंस में जाइए तो सब यहाँ नाइन नहीं, ये भी कट गया, यहाँ नाइन नहीं, ये भी कट गया। अब आपके बचे दो ऑप्शंस, ठीक है, आपके बचे दो ऑप्शंस। अब दो ऑप्शंस में पहले ये चेक कर लेते हैं, पहले यही चेक कर लेते हैं। तो इसमें ये कह रहा है the digit at tens number, the digit at thousand place is largest. फिर अपने पहले स्टेटमेंट पे आते हैं, the digit at hundred place is hundred का मतलब कि ये वाला, ये वाला जो नंबर है ये थ्री फोर्थ है, मतलब एक्स जो है वो थ्री फोर्थ है टेन थाउजेंड प्लेस के, ठीक है। अब टेन थाउजेंड प्लेस इसमें एट है तो एट कर दीजिए, ठीक है, एट कर दीजिए। अब यहाँ से चार को काटेंगे, दो आया तो छः आना चाहिए, बट यहाँ पे क्या है हमारा चार है, ठीक है, यहाँ पे क्या है चार है, तो चार क्या ये ऑप्शन, तो ये इस, इससे ये भी आंसर मतलब ऑप्शन एलिमिनेट हो गया, ठीक है। तो हमारा सही आंसर जो हो जाएगा फोर हो जाएगा। आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन जो है कहता है a train starts from Patna on thirtieth May two thousand twenty at twenty three मतलब ग्यारह बज के चालीस मिनट पे और रीचेस मुंबई पहले जून को दो हज़ार बीस को पाँच पंद्रह पे। तो what is the total travel time of train, ठीक है, टाइम बताना है टोटल टाइम ट्रैवल का। तो इसमें कुछ भी नहीं करना है, आपको जस्ट ऐड कर देना है। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा twenty nine hours thirty five minutes. ये बहुत आसान क्वेश्चन, आप देख लीजिएगा, ऐड कर दीजिएगा ट्वेंटी फाइव आवर्स, बस आवर्स कैलकुलेट करके इसको ऐड करना है। तो आज के लिए बस इतना ही। कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर बताइएगा कि आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं, आपको किसी भी क्वेश्चन में अगर प्रॉब्लम हुई हो, आपको नहीं समझ में आया हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए, और अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल, जिससे मेरी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। धन्यवाद।